Hello everyone, last turn पे जो हम वीडियो डिस्कस कर रहे थे कि productionofrecombinantproteins in microbes, उसका Part2 हम आज लेकर के आए हैं। Part1 में हमने डिस्कस किया था कि RecombinantProteins की ज़रूरत क्यों पड़ती है हमें और माइक्रो ऑर्गेनिज्म का ही यूज़ क्यों ज़्यादातर किया जाता है RecombinantProtein के एक्सप्रेशन के लिए और उनके लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए, और क्या-क्या मेथड हम अडॉप्ट कर सकते हैं ज़्यादा अमाउंट में प्रोडक्शन करवाने के लिए कोई भी RecombinantProteins है उनको ई कोलाई या किसी भी माइक्रोबियल सिस्टम में। ठीक है, तो Part2 हम लेकर के आए हैं जिसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे बैक्टीरियल सिस्टम के बारे में। तो बैक्टीरियल सिस्टम में भी सबसे पहले आता है ई कोलाई। ई कोलाई जैसा कि हम जानते हैं मॉडल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, मॉडल प्रोकैरियोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। इसमें क्या होता है, इसका जीनोम हमें वेल नोन है, इस कितने सीक्वेंस हैं उसमें, अ, कितने न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस, कितने जीन, जीन का क्या फंक्शन है, सब कुछ ई कोलाई के बारे में पता है। ठीक है, वो कैसे ग्रो करता है, इजीली अवेलेबल हो जाता है, तो ज़्यादातर इसी का यूज़ किया जाता है। ठीक है, और भी लैब वर्क के लिए इसका यूज़ होता है। तो ये earliest and widely used strain है ई कोलाई जो है वो अर्लीस्ट मतलब पहले से इसका यूज़ होता आ रहा है क्योंकि इसका जीनोम सीक्वेंस हो चुका था और ज़्यादातर इसी का यूज़ भी होता है। एक्सीलेंट फॉर द प्रोडक्शन या expression of non glycosylated protein या अनमॉडिफाइड प्रोटीन। अब देखिए जो ई कोलाई है हमें पता है ये प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। अब प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में न्यूक्लियस होता नहीं है, न्यूक्लियस नहीं होता है मतलब जो प्रोटीन आपकी जो डीएनए ट्रांसक्रिप्शन होता है वो सब भी साइटोप्लाज्म में होता है, ट्रांसलेशन भी साइटोप्लाज्म में होता है, तो वहाँ पे कोई भी पोस्ट ट्रांसलेशनल या post transcriptional modification, post translational modification नहीं होता है। मतलब एक बार अगर प्रोटीन बन गई तो प्रोटीन बनने के बाद कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं होता है, तो कोई भी मॉडिफिकेशन सिस्टम ई कोलाई में प्रेजेंट ही नहीं होता है। तो हम ई कोलाई में जो प्रोटीन बनाएंगे वो नॉन मॉडिफाइड प्रोटीन होंगे, मतलब एक बार जो बन गए वो बन गए, उसको क्या किया बाद में फोल्डिंग होना, उनका ग्लाइकोसाइलेशन होना या कोई और उसमें ग्रुप ऐड होना, ये सब ई कोलाई नहीं कर पाएगा। तो सिंपल प्रोटीन बना लेगा, लेकिन जो नॉन ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन है, सॉरी जो लेकिन जो ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन है जिसमें ग्लूकोज मोइटी जुड़ी होती है, जिसको हम ग्लाइकोप्रोटीन्स भी कहते हैं, वो इसमें नहीं बन सकते। ठीक है, तो नॉन ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन बन सकते हैं, ग्लाइकोसाइलेटेड नहीं बन सकते हैं। इसके अलावा हम इसमें बहुत ही जो फोल्डेड प्रोटीन होते हैं, फोल्डेड कन्फर्मेशन वाले प्रोटीन होते हैं, थ्री डी कन्फर्मेशन वाले, वो भी ई कोलाई में नहीं बन सकते हैं। ठीक है, तो जो भी फोल्डेड प्रोटीन या मॉडिफाइड प्रोटीन है या ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन है उसके लिए ई कोलाई सुटेबल नहीं होता, लेकिन और सारी प्रोटीन्स के लिए बेस्ट सिस्टम है। उसके अलावा भी क्या है कि ये ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन नहीं बना पाता, लेकिन उसके भी चीज़ को, इस चीज़ को भी हम ओवरकम कर सकते हैं ई कोलाई में कुछ चैपिरोन्स का भी एडिशन करके जो हमारी प्रोटीन्स बन रहे हैं उनको मॉडिफाई करने वाले भी जो प्रोटीन्स हैं उनको भी हम क्या कर दें, एक्सप्रेस करा दें उसमें, तो फिर वो उसको फोल्ड भी कर देंगे। तो ये ऐसा हम कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा लेंदी प्रोसेस हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस हो जाएगा। ठीक है, फिर है genome can be modified easily. E coli का जीनोम वाइडली सॉरी ई कोलाई का जो जीनोम है वो ईजिली मॉडिफाई हो सकता है, ठीक है, क्योंकि हमें उसके बारे में पता है कहाँ पे क्या रेस्ट्रिक्शन साइट्स हैं, कहाँ पे जीन को कट करना है, कहाँ पेस्ट करना है, ये सारी चीज़ें हमें पता हैं। और जो ई कोलाई है वो अपने वेट का 80% पार्ट RecombinantProtein एक्यूमुलेट कर सकता है, ठीक है। मतलब जितना उसका वेट है उसका 80% पार्ट वो क्या कर सकता है, RecombinantProtein बना सकता है। तो ये बड़ी चीज़ है इसके लिए, तो इस वजह से ई कोलाई का यूज़ ज़्यादा होता है। कौन कौन से प्रोटीन बहुत बनाए जाते हैं इसकी मदद से, इंसुलिन हो गए, ग्रोथ हार्मोन्स हो गए, alpha beta and gamma interferons हो गए, ये सारी चीज़ें ई कोलाई में ज़्यादातर बनाई जाती हैं। उसके बाद आता है bacillus. Bacillus gram positive bacteria है। अच्छा, E coli gram negative bacteria, ये भी आप याद रखिएगा। बैसिलस ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है तो ये होमोलॉगस एक्सप्रेशन के लिए ज़्यादा यूज़ होता है। होमोलॉगस एक्सप्रेशन और हेट्रोलॉगस एक्सप्रेशन, जैसा कि मैंने यहाँ लिखा भी था कि ई कोलाई जो है हेट्रोलॉगस एक्सप्रेशन के लिए ज़्यादा यूज़ होता है। तो होमोलॉगस और हेट्रोलॉगस एक्सप्रेशन क्या होता है ये मैं आपको बता दे रही हूँ। हेट्रोलॉगस एक्सप्रेशन ये वो होता है जैसे मान लीजिए ई कोलाई में जो प्रोटीन खुद से नहीं बन रही है नेचुरली, किसी और प्रोटीन को, किसी और ऑर्गेनिज्म की प्रोटीन को अगर हम एक्सप्रेस करा रहे हैं तो वो हेट्रोलॉगस एक्सप्रेशन होता है। होमोलॉगस एक्सप्रेशन का मतलब होता है कि जो खुद उसमें बन रहा है उसी को लार्ज अमाउंट पे प्रोड्यूस करवाना। जैसे प्रोटीएजेस और एमाइलेजेस बैसिलस में लार्ज अमाउंट में प्रोड्यूस किए जाते हैं, जो नॉर्मली भी उसमें प्रोड्यूस हो रहे हैं, लेकिन उसको और ज़्यादा अमाउंट में स्ट्रॉन्ग प्रमोटर लगा के या कई कॉपीज ऑफ जीन लगा करके उसको ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस करवाया जाता है, ठीक है, तो उसके लिए वो ज़्यादा सूटेड होते हैं। अच्छा, जो ई कोलाई है उसमें टॉक्सिन्स भी एक्यूमुलेट होने लग जाते हैं जब बहुत ज़्यादा इनकी नंबर बढ़ जाते हैं या ग्रोथ ज़्यादा हो जाती है तो उसकी वजह से प्रोटीन में क्या होने लग जाता है, फिर प्रोटीन डिग्रेड होने लग जाता है। लेकिन बैसिलस में कोई भी टॉक्सिन प्रोड्यूस नहीं होता है, इसमें एंडोटॉक्सिन प्रोड्यूस होते हैं, आपको पता होगा ग्राम निगेटिव एंडोटॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। ग्राम पॉजिटिव में कोई भी टॉक्सिन प्रोड्यूस नहीं होता तो हमारा जो भी प्रोडक्ट है वो डिग्रेड नहीं होगा, ठीक है। इंक्लूजन बॉडीज़ भी इसमें नहीं बनती हैं और इसमें कभी-कभी क्या होता है, प्रोटीन इंक्लूजन बॉडीज़ के फॉर्म में बन जाता है तो वो क्या होता है, इनएक्टिव होता है, वो एक्टिवेट उसको नहीं किया जा सकता। तो बैसिलस के कुछ फ़ायदे हैं in comparison to E coli जो मैंने आपको ऐसी बता दी है, उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और बैक्टीरिया भी हैं जो यूज़ होते हैं हेट्रोलॉगस एक्सप्रेशन या होमोलॉगस एक्सप्रेशन के लिए, उनके नाम है रेल्स्टोनिया यूट्रोफा, स्यूडोमोनास का भी एक स्ट्रेन है, स्टेफाइलोकोकस का भी एक स्ट्रेन है जो यूज़ होता है इस पर्पज़ के लिए। तो आप केवल इनके नाम याद कर लीजिए, जीनस की स्पीशीज़ नहीं भी याद करेंगे तो चलेगा, आप बस स्पीशीज़ लिख दीजिए, जैसे Ralstonia species, Pseudomonas species, Staphylococcus species, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। तो ये अदर बैक्टीरिया के नाम भी मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर यूज़ ई कोलाई होता है। उसके बाद आता है ईस्ट। ईस्ट भी यूकैरियोटिक मॉडल ऑर्गेनिज्म है, single celled eukaryotic model organism कहलाता है ईस्ट। इसका भी जीनोम वेल कैरेक्टराइज है, सब कुछ पता है हमें इसके बारे में, तो इस पर काम करना आसान होता है। यूकैरियोटिक मॉडल होने के कारण इसमें प्रोटीन फोल्डिंग, ग्लाइको ग्लाइकोसाइलेशन सब कुछ होता है, तो इसमें हम किसी भी तरीके की प्रोटीन को एक्सप्रेस करा सकते हैं ज़्यादा अमाउंट में।
ठीक है। और ये ज़्यादातर फर्मेंटेशन इंडस्ट्री में यूज़ होता है। वाइडली यूज्ड ईस्ट जो हमारे हैं वो हैं सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी, जिसको हम बेकर्स ईस्ट भी कहते हैं। दूसरा हमारा मिथाइलोट्रॉपिक ईस्ट होता है पीचिया पेस्टोरिस। पीचिया पेस्टोरिस ज़्यादातर यूज़ होने वाला मिथाइलोट्रॉपिक बैक्टीरिया नहीं सॉरी ईस्ट है, जो RecombinantProteins के एक्यूमुलेशन के लिए यूज़ किया जाता है। इसकी खास बात क्या होती है पीचिया पेस्टोरिस की, क्योंकि इसमें स्ट्रॉन्गेस्ट और ईजिली रेगुलेटेड प्रमोटर लगे होते हैं। इसके प्रमोटर को हम ईजिली मॉडिफाई कर सकते हैं, इस वजह से इसका यूज़ ज़्यादा होता है। सैक्रोमाइसिस के भी की प्रमोटर में भी हम चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ये बेस्ट सिस्टम है प्रमोटर के हिसाब से देखा जाए तो। बाकी सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी ईजिली अवेलेबल होने के कारण ज़्यादातर यूज़ होता है, लेकिन इसकी भी जो रिकवरी है प्रोडक्ट की, जो यील्ड है वो पीछे पेस्टोरिस की भी ज़्यादा आती है। तो ये कुछ सिस्टम हो गए ईस्ट में जो सिंगल सेल्ड यूकैरियोटिक सिस्टम है। इसके बाद अब फला फिलामेंटस फंजाई भी कुछ होते हैं जिनको हम मोल्ड्स कहते हैं। उनमें जो वाइडली यूज्ड मोल्ड है एस्परजिलस, उसका यूज़ होता है RecombinantProtein के प्रोडक्शन में। मेनली फूड फर्मेंटेशन में इसका यूटिलाई-, यूटिलाइजेशन होता है। और इसमें क्या होता है कि जो मोल्ड है यूकैरियोटिक है, मल्टी सेलुलर है, तो इसमें जो भी हम जीन को इंसर्ट कर देते हैं एक बार तो वो ईजिली वहाँ से निकलता नहीं है, वो स्टेबली उसमें इंटीग्रेटेड फॉर्म में रहता है। तो हम उसको कितने भी टाइम के लिए स्टोर करके बाद में भी अगर एक्सप्रेशन कराना हो तो हम यूज़ कर सकते हैं फिलामेंटस फंजाई का। एस्परजिलस का आपको पता है यूज़ बहुत सारे एंजाइम्स के प्रोडक्शन में, सिट्रिक, सिट्रिक एसिड के प्रोडक्शन में यूज़ होता है, जो पढ़ा होगा आप लोगों ने, तो इसलिए एस्परजिलस का नाम मैंने यहाँ हाईलाइट किया है। इसके अलावा आपकी ट्राइकोडर्मा स्पीशीज़ हैं, कैंडिडा स्पीशीज़ हैं, वो भी मिथाइलोट्रॉपिक ही, सॉरी मिथाइलोट्रॉपिक नहीं, कैंडिडा जो होता है वो तो आपका मिथाइलोट्रॉपिक सिंगल स्टैंडर्ड हो गया। एस्परजिलस के अलावा कुछ और भी ईस्ट हैं जैसे जो यूज़ होते हैं इस पर्पज़ के लिए, लेकिन एस्परजिलस का यूज़ ज़्यादा होने के कारण इसका नाम आप याद रखेंगे। इसकी कई सारे स्ट्रेन्स हैं अवेलेबल, स्पीशीज़ अवेलेबल हैं इसकी जो इस पर्पज़ के लिए यूज़ होती है। तो I think इतना सफिशिएंट रहेगा इसके लिए। मैंने, मैंने डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के नाम बता दिए और उनके कुछ एग्जांपल्स भी बता दिए हैं कि क्या-क्या कौन-कौन यूज़ होते हैं बैक्टीरिया और ईस्ट में, ठीक है। तो इसको आप देख लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो कल लेकर के आएंगे हम नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you.